हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम जिस गाड़ी के बारे में आपको बताने वाले हैं वो है Maruti Ertiga. हम बताएंगे कि कैसे आप सिर्फ एक लाख तेईस हजार रुपए की डाउन पेमेंट करके Maruti Ertiga का जो है ZXI petrol model घर ला सकते हो। फिर हम बताएंगे इसका जो है क्या On-Road Price वगैरह चल रहा है, कितनी मंथली EMI आपकी बनेगी अगर आप मिनिमम डाउन पेमेंट करते हो या मैक्सिमम डाउन पेमेंट करते हो। फिर आपको कुछ ऑफर वगैरह बताएंगे, आप कहां से चेक कर सकते हो। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे हम इस वीडियो में, तो वीडियो को जो है पूरा आखिर तक वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं इसका On-Road Price वगैरह क्या चल रहा है। तो ये देखिए Maruti Ertiga का ZXI petrol है, इसका Ex-Showroom Price है दस लाख उनसठ हजार रुपए, आरटीओ के चार्जेस है एक लाख पांच हजार नौ सौ रुपए, इंश्योरेंस चार्जेस है इक्यावन हजार सात सौ अट्ठाईस रुपए और आरटीओ के जो चार्जेस है वो हर स्टेट वाइज जो है अलग अलग होंगे। अदर चार्जेस होंगे दस हजार पांच सौ नब्बे रुपए। On-Road Price दिल्ली के हिसाब से हम आपको बता रहे हैं On-Road Price तो होगा बारह लाख सत्ताईस हजार दो सौ अठारह रुपए। इससे पहले हम, हम इसके जो है दो, दो से तीन वीडियो जो हम बना चुके हैं, जिसमें हमने इसके LXI petrol model की बात करी है, VXI petrol model की बात करी है और उसके बाद यहाँ पे हमने बात करी है VXI CNG model की। तो इन तीनों वीडियो के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। वो वीडियो अगर आपने नहीं देखे तो उनको भी जाके चेकआउट कर लीजिएगा। तो अब हम देखते हैं इसमें जो है कितनी मिनिमम डाउन पेमेंट करके आप ले सकते हो। उससे पहले हम आपको एक वेबसाइट के बारे में बताना चाहेंगे, जिस वेबसाइट से आपको किसी भी बैंक का कार लोन हो, होम लोन हो, पर्सनल लोन हो, टू व्हीलर लोन हो, एजुकेशन लोन हो या क्रेडिट कार्ड हो, इन सब के जो भी ऑफर वगैरह चल रहे होंगे लेटेस्ट में बैंक ने लॉन्च किए होंगे, वो आप यहाँ से देख सकते हो। उनके लिंक वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और भी कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स वगैरह, जैसे कि अगर आपको इंटरेस्ट रेट वगैरह चेक करना है, एलिजिबिलिटी कैलकुलेट करनी है, डॉक्यूमेंट वगैरह चेक करने की क्या क्या लगते हैं, वो आप देख सकते हो। तो जैसे अभी हम बात कर रहे हैं मान लीजिए एचडीएफसी बैंक के कार लोन की, तो यहाँ पे हम मतलब देखिए HDFC bank car loan का अगर आपको डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई करना है, आप डायरेक्ट यहाँ से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। फिर यहाँ पे EMI कैलकुलेट करना है, EMI कैलकुलेट का ऑप्शन दिया हुआ है, एलिजिबिलिटी देखिए अपनी चेक कर सकते हो, कुछ इंटरेस्ट रेट वगैरह चेक करना है यहाँ से वो चेक कर सकते हो, कौन सी ब्रांचेस वगैरह है, एटीएम वगैरह है, वो आप जो है विजिट कर सकते हो यहाँ पे। तो इस काफी डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी इस वेबसाइट पर। तो इस वेबसाइट पर जो विजिट करना मत भूलिएगा, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए और भी कुछ ऑफर वगैरह चल रहे हैं, जैसे कि credit card, ICICI bank credit card, ICICI bank home loan, bike insurance, second hand car वगैरह बाय करनी है, टेस्ट ड्राइव वगैरह बुक करनी, काफी सारे इंपॉर्टेंट लिंक आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। तो चलिए आप देख लेते हैं कितनी मिनिमम डाउन पेमेंट करके आप ले सकते हो। तो यहाँ पे देखिए चलते हैं, यहाँ पे जैसा कि हमने बताया कि कैसे आप एक लाख तेईस हजार रुपए की सिर्फ मिनिमम डाउन पेमेंट करते हो तो आपको लोन जो बनेगा आपका वो बनेगा ग्यारह लाख चार हजार दो सौ अठारह रुपए। अब इस अमाउंट की चलिए हम आपको मंथली EMI कैलकुलेट करके बताते हैं। तो चलते हैं अपने EMI कैलकुलेटर पे और यहाँ पे चलते हैं कार लोन के सेक्शन पे, यहाँ पे अमाउंट डाल देते हैं। सबसे पहले ग्यारह लाख चार हजार दो सौ अठारह का हमको लोन लेना पड़ेगा। तो हमें लेना है मान लीजिए एचडीएफसी बैंक से। तो एचडीएफसी बैंक में रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है तो वो हम देख लेते हैं। चलते हैं इनके ऑफिशियल साइट पे। तो यहाँ पे देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट की जो स्टार्टिंग हो रही है वो 8.50% से स्टार्टिंग है। ये डिपेंड करेगा कि आप कितना लोन अमाउंट ले रहे हो और कितने टेन्योर के लिए ले रहे हो। मैक्सिमम आप जो है सात साल के लिए यहाँ से लोन वगैरह ले सकते हो।
लोन अमाउंट भी मैक्सिमम आप यहाँ पे जो है मैक्सिमम से मैक्सिमम ले सकते हो, लेकिन वो आपके डिपेंड करेगा आपकी एलिजिबिलिटी क्या है, आप कितनी जो है मंथली इनकम वगैरह है आपकी, उस पर डिपेंड करेगा आपको कितना लोन अमाउंट मैक्सिमम मिल सकता है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो हमने लिया वो साढ़े आठ परसेंट ही ले लिया यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए हमने डाल दिया साढ़े आठ परसेंट। मैक्सिमम लोन आप एच डी एफ सी बैंक से जो है सात साल के लिए ले सकते हो, तो हमने यहाँ पे सात साल सेलेक्ट कर लिया। देखिएगा आपका मंथली EMI और टोटल इंटरेस्ट क्या बनेगा। तो मंथली EMI बनेगा आपका सत्रह हजार चार सौ सत्तासी रुपए। इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको तीन लाख चौसठ हजार छह सौ चौरासी रुपए। टोटल पेमेंट आपको बैंक को वापस करनी होगी चौदह लाख अड़सठ हजार नौ सौ दो रुपए। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। अब हम अभी हमने करी है डाउन पेमेंट एक लाख तेईस हजार की, तो हमको जो इंटरेस्ट देना पड़ रहा है वो देना पड़ रहा है तीन लाख चौसठ हजार छह सौ चौरासी और आपका मंथली EMI सत्रह हजार चार सौ सत्तासी। अब आपको अपना मंथली EMI और टोटल इंटरेस्ट वगैरह कम करना है, तो इसके लिए आपको डाउन पेमेंट को जो है यहाँ पे बढ़ाना पड़ेगा। अब आपने डाउन पेमेंट को मान लीजिए आप एक लाख तेईस हजार की जगह जो है यहाँ पे तीन लाख रुपए की डाउन पेमेंट करते हो, तो आपकी कितनी मंथली EMI और टोटल इंटरेस्ट बनेगा। तो तीन लाख की डाउन पेमेंट पर पहले आपको लोन लेना पड़ेगा नौ लाख सत्ताईस हजार दो सौ अठारह रुपए का। तो चलिए इसकी हम मंथली EMI कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे अमाउंट डाल देते हैं सबसे पहले, रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन्योर हमने सेम रखा है। तो देखिए अब आपका जो मंथली EMI सत्रह हजार बन रहा था वो अब बनेगा चौदह हजार छह सौ चौरासी। इंटरेस्ट देखिए आपको थोड़ा कम पे करना पड़ेगा, छह तीन लाख छह हजार दो सौ सत्ताईस रुपए। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी बारह लाख तैंतीस हजार चार सौ पैंतालीस रुपए। अब हम एक तीसरे और आखिरी केस में चलते हैं जिसमें आप डाउन पेमेंट को मैक्सिमम करते हो। तो मैक्सिमम मान लीजिए आप जो है साढ़े पांच लाख रुपए की डाउन पेमेंट करते हो, छह लाख छिहत्तर हजार दो सौ अठारह रुपए। अब इस लोन अमाउंट की चलिए आपको मंथली EMI कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने अमाउंट डाल दिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम है, टेन्योर आप चाहो तो कम कर सकते हो, जितने भी कम टेन्योर के लिए आप लोगे उतना ही आपको कम इंटरेस्ट जो है यहाँ पे पे करना पड़ेगा। तो छह लाख छिहत्तर हजार का देखिए आपको लोन लेना, तो मंथली EMI देखिए अब आपका जो बनेगा वो बनेगा दस हजार सात सौ नौ रुपए। इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको दो लाख तेईस हजार तीन सौ इकतीस। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी आठ लाख निन्यानवे हजार पांच सौ उनचास रुपए। इस तरीके से आप अपना मंथली EMI डिटेल से कैलकुलेट कर सकते हो इस वेबसाइट से। और यहाँ पे आप कार लोन के अलावा पर्सनल लोन और होम लोन इनका भी जो है मंथली EMI आप डिटेल से कैलकुलेट कर सकते हो। तो काफी डिटेल में इंफॉर्मेशन दी हुई है इस वेबसाइट पर। तो इस वेबसाइट पर जो विजिट करना मत भूलिएगा, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब हम देख लेते हैं एच डी एफ सी बैंक से हमें कार लोन लेना था तो वहां पे और कौन से चार्जेस वगैरह आपके लग सकते हैं, क्या फीचर्स वगैरह आपको मिलेंगे, क्या एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट वगैरह लगेंगे, वो सब देख लेते हैं। सबसे पहले तो आपके प्रोसेसिंग फीस जो लगेगी वो यहाँ पे देखिए प्रोसेसिंग फीस लिखी हुई है 0.5% आपके लोन अमाउंट का, जो कि मिनिमम पैंतीस सौ रुपए होगी, मैक्सिमम आठ हजार रुपए तक की जाएगी आपकी। अब यहाँ पे हम कुछ फीचर्स वगैरह देख लेते हैं कि क्या मिलेंगे आपको एच डी एफ सी बैंक के कार लोन में। तो अगर आप देखिए एच डी एफ सी बैंक का एक्सप्रेस कार लोन से जो है लोन वगैरह लेते हो तो यहाँ पे देखिए हंड्रेड परसेंट डिजिटल है, आप जो है ऑनलाइन अप्लाई वगैरह कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए अप्लाई अगर आपको करना है तो उसके लिए मैंने आपको वेबसाइट बता दी है। इस वेबसाइट पर आपको देखिए एचडीएफसी बैंक में जो पहला ही लिंक है, ये आपको यहाँ से डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई वगैरह कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए thirty minute end to end digital process है, इंस्टेंट आपका जो है लोन प्रोसेस वगैरह कर दिया जाएगा। नो डॉक्यूमेंट, फिजिकल डॉक्यूमेंट की आपको कोई जरूरत नहीं है, वेरिफिकेशन की कोई जरूरत नहीं है, आपको बस अपने डॉक्यूमेंट वगैरह जो है यहाँ पे अपलोड वगैरह कर देने हैं। अब यहाँ पे क्या क्या फीचर्स मिलेंगे यहाँ पे देख लीजिए। यहाँ पे देखिए लोन अमाउंट मैक्सिमम आपको 10 करोड़ तक का आप यहाँ से लोन वगैरह ले सकते हो और आपको आपकी कार का 100% जो है On-Road Price पर जो है यहाँ पे कार लोन आपको मिल जाएगा अगर आप HDFC express car loan से लेते हो तो। फिर यहाँ पर टॉप अप लोन भी मिल जाएगा। मान लीजिए आपने कार लोन वगैरह यहाँ से लिया हुआ है, उसके ऊपर आपको एक और लोन चाहिए तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा विद नो डॉक्यूमेंटेशन, कोई भी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह यहाँ पे रिक्वायर वगैरह नहीं होगा अगर आप जो है टॉप अप लोन वगैरह लेते हो। देखिए रीपेमेंट टेन्योर मिनिमम 12 मंथ और मैक्सिमम चौरासी मंथ, मतलब 7 साल के लिए आप यहाँ से लोन वगैरह ले सकते हो। Quick and easy processing approval है यहाँ पे आपका। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं एलिजिबिलिटी वगैरह क्या चाहिए होगी। अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो, सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो तो आपके लिए क्या एलिजिबिलिटी वगैरह रिक्वायर होगी। तो अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो और अगर आप नई कार के लिए अप्लाई करते हो एचडीएफसी बैंक में, तो या तो आप किसी प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज वगैरह में काम करते हो, प्राइवेट जॉब वगैरह करते हो, या आप पब्लिक सेक्टर की किसी कंपनी में काम करते हो, गवर्नमेंट जॉब वगैरह करते हो, तो यहाँ पे आप जो है लोन वगैरह ले सकते हो। और यहाँ पे आपकी मिनिमम एज जो रिक्वायर्ड होती है लोन लेने के लिए 21 साल और मैक्सिमम जो है 60 ईयर। फिर यहाँ पे जो है, यहाँ पे आपको जो है मिनिमम दो ईयर से जो है जॉब का एक्सपीरियंस वगैरह होना चाहिए। मतलब जिस भी फील्ड वगैरह में हो, अगर आप प्राइवेट जॉब कर रहे हो तो प्राइवेट जॉब दो साल से लगातार कर रहे हो और मिनिमम एक ईयर से जो है जिस कंपनी में भी आप काम कर रहे हो तो उसका जो है यहाँ पे आपको एम्प्लॉय वगैरह होना चाहिए एक साल से। मिनिमम जो इनकम रिक्वायर्ड होती है ईयरली वो तीन लाख रुपए आपकी ईयरली इनकम होनी चाहिए। आप सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल और प्रोफेशनल्स के लिए क्या होगा, कोई भी जो भी बिजनेसमैन वगैरह है या कोई शॉप वगैरह अपने चलाता है या कोई कंपनी वगैरह चलाता है या कोई प्रोफेशनल वगैरह है जैसे कि डॉक्टर, इंजीनियर, सीए वगैरह, तो वो लोग जो है इस कैटेगरी में आएंगे। तो उनकी जो मिनिमम एज रिक्वायर्ड होती है वो 21 ईयर्स और मैक्सिमम 65 ईयर्स है। वो जो जो भी जो बिजनेस वगैरह कर रहे हैं तो वो दो साल से जो है बिजनेस वगैरह कर रहे हो और उनकी भी जो ईयरली इनकम है वो तीन लाख रुपए के आसपास जो है यहाँ पे ईयरली इनकम होनी चाहिए। तो ये जो है एलिजिबिलिटी वगैरह रिक्वायर होती है। अब डॉक्यूमेंटेशन वगैरह देख लेते हैं कि क्या लगते हैं यहाँ से कार लोन वगैरह लेने में। तो सबसे पहले सैलरीड इंडिविजुअल, तो सबसे पहले आपको आइडेंटिटी और एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा, जिसमें आप कोई भी पासपोर्ट, अपना driving licence, voter ID card, Aadhaar card वगैरह दे सकते हो। फिर इनकम प्रूफ के तौर पर आपको लेटेस्ट सैलरी स्लिप फॉर्म 16, ये आपको दो डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे as a income proof. Bank account statement last six month का ये आपको दिखाना पड़ेगा अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो तो। ये जो है कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह हैं जो आपसे लिए जाएंगे। सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो तो भी आपको आइडेंटिटी और एड्रेस प्रूफ तो देना ही है यहाँ पे। फिर आपको लेटेस्ट इनकम टैक्स रिटर्न देना है एज ए इनकम प्रूफ अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो, और बैंक अकाउंट स्टेटमेंट देना है लास्ट सिक्स मंथ का। फिर अगर आप self employed individual partnership firm वगैरह चलाते हो तो उनके लिए इनकम प्रूफ के तौर पे audited balance sheet, profit and loss account statement last two year का और company income tax return last two year का, तो ये डॉक्यूमेंट वगैरह दिखाने पड़ते हैं अगर आप पार्टनरशिप फर्म वगैरह चलाते हो। और आपको जो है एड्रेस प्रूफ भी दिखाना पड़ता है। आप जो कंपनी वगैरह चलाते हो तो उसका एड्रेस प्रूफ, जिसके लिए आप अपना telephone bill, electricity bill, shop and establishment act certificate, SSI registered certificate, sales tax certificate दिखा सकते हो और बैंक अकाउंट स्टेटमेंट आपको लास्ट सिक्स मंथ की दिखानी पड़ेगी। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह रिक्वायर हो गए अगर आप एचडीएफसी बैंक से कार लोन वगैरह लेने जाते हो, क्योंकि एचडीएफसी बैंक जो है आपको आपकी कार का हंड्रेड परसेंट ऑन रोड पर जो है यहाँ पे कार लोन प्रोवाइड कर रहा है, तो आप इनसे ले सकते हो। इनका इंटरेस्ट रेट भी जो है ठीक ठाक चल रहा है, साढ़े आठ परसेंट से लगभग स्टार्टिंग होगी। लेकिन इसके लिए आपका सिविल स्कोर अच्छा होना चाहिए, आप कितना लोन अमाउंट ले रहे हो, कितने टेन्योर के लिए ले रहे हो, इस पर डिपेंड करेगा कि आपको कितना जो है इंटरेस्ट रेट पर लोन दिया जाएगा। तो I hope आपको वीडियो हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें कमेंट करके बताएगा आगे आप किस गाड़ी के बारे में हमसे जानना चाहते हो, तो उस गाड़ी का नाम हमारे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो हम उसका on road price, monthly EMI, down payment आपको बताएंगे कि कितनी मिनिमम डाउन पेमेंट करके आप इसको ले सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।